नमस्कार दोस्तों, मैं हूं धीरज और आज बात करेंगे Team इंडिया के Schedule की। वर्ल्ड कप, अब वर्ल्ड कप कुछ ही दिन बचे हैं और आपको पता है कि जो आईसीसी टूर्नामेंट्स है या एशिया कप है, पिछले जो दो बड़े टूर्नामेंट हमारे रहे हैं Team इंडिया के, वो उतने अच्छे नहीं गए हैं। एशिया कप में आपने देखा एक करारी हार के साथ हम फाइनल नहीं पहुंच पाए और वहीं जो लास्ट t20 world cup था हमारा 2021 वाला, उसमें भी आपने देखा कि हमें अर्ली एग्जिट का सामना करना पड़ा। हम न्यूजीलैंड और पाकिस्तान के हाथों हमें हार मिली थी, पर अब सामने ऑस्ट्रेलिया में वर्ल्ड कप है, Team इंडिया तैयार है, सारी चीजें हैं। तो सबसे पहले इस जो वीडियो में मैं आपको टीम बताऊंगा, उसके बाद Schedule बताऊंगा और एक-एक अपडेट दूंगा इस वर्ल्ड कप को लेकर Team इंडिया की। तो सबसे पहले आपको दिखाते हैं Team इंडिया की टीम। तो Team इंडिया की जो हमारी टीम है उसमें आप देख सकते हैं रोहित शर्मा कप्तानी करेंगे, केएल राहुल है, विराट कोहली, सूर्यकुमार यादव, दीपक हुडा, ऋषभ पंत, दिनेश कार्तिक, हार्दिक पांड्या, रविचंद्रन अश्विन, युजवेंद्र चहल, अक्षर पटेल, जसप्रीत बुमराह, भुवनेश्वर कुमार, हर्षल पटेल और अर्शदीप। तो ये है वो मेंबर्स हमारे 15 मैन का Squad है। वहीं अगर स्टैंड बाय प्लेयर्स में चले तो चार नाम आपको यहां नजर आएंगे, मोहम्मद शमी, श्रेयस अय्यर, रवि बिश्नोई और दीपक चहर। तो ये है Team इंडिया की टीम जो आपको बता दी गई है। अब आते हैं ग्रुप्स में कि Team इंडिया कौन से ग्रुप में है। तो सबसे पहले आपके सामने ये ग्रुप है, आप देख सकते हैं कि Team इंडिया का जो ग्रुप है वो बी है। सबसे पहले ग्रुप वन पे नजर डालते हैं। ग्रुप वन में आप देखेंगे अफगानिस्तान, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, न्यूजीलैंड, और जो टीमें क्वालिफाई करके आएंगी वो नंबर पांच पे आप देख रहे होंगे विनर ग्रुप ए और नंबर छह पे आप देख रहे होंगे रनर अप ग्रुप बी। तो जो टीमें क्वालिफाई करके आएंगी जिसमें Zimbabwe, Sri Lanka, West Indies, Scotland, Netherland, ये टीमों के नाम है, वो यहां आके खेल सकती है। अब ग्रुप बी में देखते हैं, क्योंकि ये हमारा ग्रुप है, इंडिया का ग्रुप है। ग्रुप बी में Bangladesh, India, Pakistan, South Africa. अब यहां देखना होगा वो कौन सी दो टीमें हैं जो निकल कर आती हैं। और जो हमने हाल में अभी तक देखा है, क्योंकि पिछले बार भी हमारा ग्रुप इतना टाइट नहीं था, वहां भी पाकिस्तान और न्यूजीलैंड थी पिछले t20 world cup में, पर हमने कुछ खास नहीं किया था और अर्ली एग्जिट का सामना पड़-, करना पड़ा था। तो ये है Team इंडिया का ग्रुप। अब आपकी नजर डालते हैं एक बार, अब सामने चलते हैं कि Team इंडिया का Schedule क्या है। लेकिन उससे पहले वार्म अप मैच, क्योंकि वार्म अप मैच भी तो जरूरी है ना। जब हम ऑस्ट्रेलिया में आएंगे तो वार्म अप कर रहे होंगे, तो आप देखते हैं कि Team इंडिया वार्म अप किससे कर रही है। दो मुकाबले हमें वार्म अप के हिस्से में आए हैं, तो ये आप देख सकते हैं कि वार्म अप हमारा जो पहला मुकाबला है वो ऑस्ट्रेलिया से है और दूसरा मुकाबला है न्यूजीलैंड से। आप अगर याद करेंगे तो साल 2021 में जब t20 world cup हम खेल रहे थे, वहां भी हमारा मुकाबला ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड से हुआ था, वो दुबई था और दुबई में हम वो दोनों मुकाबले जीते थे, पर उसके बावजूद हमारा टूर्नामेंट अच्छा नहीं गया था। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑस्ट्रेलिया से मुकाबला है और न्यूजीलैंड से है। मुकाबलों के टाइमिंग आप देख सकते हैं, जो पहला मुकाबला है वो ब्रिस्बेन में है, गाबा। गाबा तो आपको पता ही है, टूटा है गाबा का घमंड। और दूसरा भी गाबा में है, मतलब Team इंडिया को जो प्रैक्टिस, जो वार्म अप मैच मिल रहे हैं वो गाबा में मिलेंगे 17 और 19 अक्टूबर को।
और ये है मुकाबले जो भारतीय समय अनुसार है वो साढ़े नौ बजे सुबह और जो दूसरा है वो डेढ़ बजे, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया की आपको टाइमिंग पता है, इंडियन और ऑस्ट्रेलियन टाइमिंग में फ़र्क होता है। अब आगे चलते हैं और आपको दिखाते हैं Team India का Schedule, क्योंकि वो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सबसे ज़रूरी तो यही चीज़ है। वैसे जो वर्ल्ड कप की शुरुआत हो रही है वो है 16 अक्टूबर से लेकर 13 नवंबर तक। इस दौरान कुल 45 टी ट्वेंटी मुकाबले खेले जाएंगे, जिसमें फाइनल जो है वो मेलबर्न में खेला जाएगा। और ये देख सकते हैं पहला मुकाबला भारत का पाकिस्तान से है। अब आपको पाकिस्तान से याद आ रहा होगा, भारत पाकिस्तान हमेशा आईसीसी टूर्नामेंट्स या एशिया कप में ही आमना सामना देखने को मिलता है, जो लास्ट सीरीज हुई थी 2012-13 में, I think उसके बाद से। फिर आप देखें जो पहला मुकाबला पाकिस्तान से है वो मेलबर्न में खेला जाएगा और एमसीजी में ये जो टाइमिंग है वो डेढ़ बजे की है दिन के, और दिन है 23 अक्टूबर, तो ये सबसे बड़ा मुकाबला है। उसके बाद सेकंड जो टीम क्वालिफाई करके आएगी वो खेलेगी 27 अक्टूबर को भारत के साथ। फिर तीसरा है India versus South Africa, Perth में खेला जाएगा। और पर्थ में आपको पता है कि साउथ अफ्रीका के जो गेंदबाज है वो थोड़ा हमें परेशान कर सकते हैं, क्योंकि उनके पास बॉलिंग लाइनअप बड़ी अच्छी है और पर्थ में आप सबको पता है जो विकेट है वो पेस बॉलरों को काफ़ी असिस्ट करता है। और सबसे बड़ी बात है कि जब आप ये तीन ऊपर के मुकाबले देख रहे होंगे, इसमें भारत को जीतने पड़ेंगे स्टार्टिंग के दो मुकाबले तो कम से कम, वरना आगे चल के दिक्कत हो जाएगी। जो हमने लास्ट वर्ल्ड कप देखा था कि हम पहले पाकिस्तान से हारते हैं, उसके बाद न्यूजीलैंड से हारते हैं, फिर हमारे लिए दिक्कतें हो जाती है। तो सबसे पहले Team India को ये मुकाबले जीतने पड़ेंगे। उसके बाद आते हैं कि जो चौथा मुकाबला है, चौथा मुकाबला है इंडिया वर्सेस बांग्लादेश का, और ये भी हमारे ग्रुप में है। इनका मुकाबला है 2 नवंबर को, और जो भारत का समय है डेढ़ बजे आपके स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। वहीं जो आखिरी मुकाबला है, क्योंकि हर जो दो टीमें क्वालिफाई करके आएंगी अपने अपने ग्रुप से, तो उसमें भारत का मुकाबला दूसरी टीम से यहाँ देखने को मिलेगा, वो जो है 6 नवंबर को मेलबर्न के ग्राउंड में। तो ये मेलबर्न के साथ जो भारत खेल रहा है, कुल मिला के यहाँ दो मैच आपको देखने को मिल रहा है और मेलबर्न में ही फाइनल खेला जाएगा। वो उम्मीद तो यही करेंगे क्योंकि इंडिया है और इंडिया है तो फाइनल ही खेले इंडिया। विनर ग्रुप बी यहाँ पे आप छः तारीख को आप देख देख सकते हैं कि खेलेंगे। तो ये थी पूरी Team India की अपडेट, पूरा Schedule कि आप देख सकते हैं कि आपको कहीं और जाने की जरूरत नहीं, सारी इन्फॉर्मेशन यही है। Team India कहाँ खेलेगी, Team India का जो Squad है वो क्या है और वार्म अप मैच कितने हैं, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ मिल गई। तो सबसे पहले आपको काम ये करना है कि Sports Yaari को Subscribe कर दे और अगर ये वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक ज़रूर कर दे।